दोस्तों इस वीडियो में हम पूछेंगे जीके का पांच बड़े ही मज़ेदार सवाल जो हर बीमारी से आप में वो क्षमता हो जाएगी कि सब बीमारी अपने आप मिटा देंगे। तो सभी जानकारी को जानने के लिए मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, तुलसी का पाता चाय में डालकर पीने से क्या क्या फ़ायदा शरीर में मिलती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है बुखार, सर्दी, जुकाम, दाद, खाज, खुजली जैसे भयंकर बीमारी नहीं होती है, इसीलिए तुलसी का पत्ता चाय में डाल करके ज़रूर बना करके पीना चाहिए। तुलसी का पत्ता का चाय पीते हैं तो आपको सभी बीमारी से छुटकारा मिलेगी। सवाल नंबर दो, डालडा तेल खाने से क्या फ़ायदा शरीर में मिलती है? दोस्तों डालडा तेल खाने से क्या फ़ायदा शरीर में मिलती है नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है लकवा जैसी भयंकर बीमारी नहीं होता है। पेट खराब होने की संभावना बना रहता है लेकिन लकवा जैसे भयंकर से भयंकर बीमारी नहीं होती है कभी भी, इसीलिए डालडा तेल का इस्तेमाल भी थोड़ा फार जरूर करना चाहिए। इससे खून में इन्फेक्शन, गैस, एसिडिटी नहीं होती है। सवाल नंबर तीन, शरीर में भूली लग जाए तो तुरंत क्या करना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों दोस्तों इसका सही आंसर है शरीर में भूली लग जाए तो तुरंत नींबू पानी का सेवन करना चाहिए। जो लोग नींबू पानी का सेवन तुरंत कर लेते हैं तो भूली का लगना दूर हो जाता है, यानी कि एविल गोटी भी खाने की ज़रूरत नहीं रहती है। और एविल गोटी है तो तुरंत खाएं दोस्तों, ठीक होगा तुरंत। सवाल नंबर चार, खाली पेट अंगूर खाने से क्या फ़ायदा शरीर में मिलती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई मेरे दोस्त तुरंत और जल्दी कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है पेट में कैंसर होने की संभावना नहीं बना रहता है, इसीलिए खाली पेट अंगूर कुछ खाना चाहिए और 100 ग्राम से ज़्यादा अंगूर एक बार में न खाएं क्योंकि तौसीर उसका गर्म होता है, पेट खराब होने की संभावना बना रहता है। सवाल नंबर पाँच, ज़्यादा बैगन की सब्जी खाने से कौन ऐसी बीमारी है कि हो जाती है और शरीर में कि छुटकारा नहीं मिलता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है ज़्यादा बैगन की सब्जी खाने से दाद, खाज, खुजली, एक्जिमा जैसी भयंकर बीमारी होती है। अगर गोल वाला बैगन खाते हैं आप तो दाद, खाज, खुजली होने की संभावना नहीं रहेगी, इसीलिए और बैगन से अच्छा है गोल वाला। Thank you.